नमस्ते, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं पनीर टिक्का मसाला, मतलब पनीर टिक्का ग्रेवी के साथ, बहुत ही आसान और झटपट तरीके से। जिनको पनीर टिक्का पसंद है उन्हें पनीर टिक्का मसाला ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए बनाते हैं पनीर टिक्का मसाला। एक कप दही लेंगे, इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप सत्तू। सत्तू की जगह आप बेसन को रोस्ट करके ले सकते हैं। इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी, एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, एक टेबलस्पून धनिया का पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा का पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला, एक छोटी चम्मच जीरा का पाउडर, एक छोटी चम्मच चाट मसाला, कसूरी मेथी और नमक। अब इसमें डाल देंगे दो टेबलस्पून गर्मा गर्म सरसों का तेल। इन सबको अच्छे से मिक्स करके एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब इस पेस्ट में हम ऐड कर देंगे शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर और कटे हुए paneer. सब्जियों को हमने बड़े बड़े पीस में काटा है। टमाटर के बीज को अलग कर दिया। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए डाल देंगे। अब एक पैन को गरम करेंगे और हीट को थोड़ा हाई रखेंगे और इन सबको रोस्ट कर लेंगे। हमें पैन में तेल डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसमें पहले ही सरसों का तेल ऐड किया हुआ है। इसको दो से चार मिनट तक के लिए अच्छे से दोनों साइड से रोस्ट कर लेंगे। पनीर टिक्का तैयार है, लेकिन हम इसे इस तरह से नहीं खाएंगे, हम इसके लिए ग्रेवी तैयार करेंगे। ग्रेवी बनाने के लिए पैन में तेल गरम करके प्याज को हल्का भूनेंगे। जब ये हल्का गोल्डन हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट और फिर से भूनेंगे। अब इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर और टमाटर प्यूरी डालकर इसको तेल सेपरेट होने तक भूनेंगे। जब मसाले से तेल अलग होने लगे तो इसमें डाल देंगे पानी। इसमें डाल देंगे नमक और गरम मसाला और इसमें एक बॉयल आने देंगे। जब ग्रेवी में बॉयल आ जाए तो इसमें ऐड कर देंगे पनीर टिक्का। ग्रेवी के साथ टिक्के को अच्छे से मिला लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी और एक छोटी चम्मच चीनी। अब इसे ढककर तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। पनीर टिक्का मसाला तैयार है। आप इसे गरम-गरम नान के साथ या रोटी के साथ एंजॉय करें। अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।